स्वागत है आपका अपने चानल आरोग ये इंडिया में दोस्तों अगर आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें और जो बैल आइकन आपको दिख रहा है उसको प्रेस जरूर करें दोस्तों मेनोपॉस के बाद बजन बढ़ने की समस्या आम होती है मेनोपॉस के दौरान महिलाओं के शरीर में कई प्रकार के हॉर्मोनल बदलावाते हैं जिसके कारण उन्हें कई प्रकार की स्वास्थे समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है मैनोपॉज होने का सही समय 40 या उसके बाद होता है और यदि इस उम्र के पहले महिलाओं को मैनोपॉज आ जाता है तो उन्हें असहजता महसूस होने लगती है मैनोपॉज के दौरान अंडे का उत्पादन होना बंद हो जाता है और इस वजह से भी कई मानसिक और शारीरिक समस्याएं हो जाती है मैनोपॉज के बाद कई महिलाओं का वजन आनियमित रूप से बढ़ने लगता है और इसके कारण भी उन्हें कई स्वास्ति समस्या होने का खत्रा बढ़ जाता है इस दौरान बढ़ते वजन को रोकने के कई उपाई होते है चलिए आज हम आपको उन्हीं उपाईउं के बारे में बताते है हॉर्मोनल बैलेंसिंग थेरपी और हॉर्मोन रिप्लेस्मेंट थेरपी प्रक्रियाएं है जो मेनोपॉस के दौरान सेक्स हॉर्मोन के नुकसान को रोकता है इसके अलावा ये थेरपी मेनोपॉस के बाद वजन को भी बढ़ने से रोकता है और शरीर के अतिरिक्ट फैट को बर्न करने में मदद करता है मेनोपोस के दौरान एक्सरसाइस करना या शारीरिक गतिविधी को बनाए रखना आवश्चक होता है क्यूंकि इससे आपका वजन नियंतरित रहता है और शरीर में मौजूद एक्स्ट्रा फैट भी बर्न हो जाते है एक्सरसाइस और भी कई प्रकार से शरीर को स्वस्ट बनाए रखती है ऐसे समय में स्वस्ट आहार का सेवन करना बहुत जरूरी है खासकर मेनोपोस के बाद मेनोपोस के बाद वजन बढ़ने का खत्रा बहुत ज्यादा बढ़ जाता है इसलिए ज्यादा ओइली या फ्राइट चीजे ना खाएं और कोशिश करें कि फाइबर युक्त आहार का ही सेवन करें और लो कैलरी वाले खादे पदार्थों का ही सेवन करें परियाप नींद लेना स्वास्थे के लिए जरूरी होता है और ये कई स्वास्थि समस्याओं से भी बचाता है मेनोपॉस के बाद कम से कम आपको 6-7 घंटे की नींद लेना जरूरी है ताकि आपका वजन नियंतरित रहे तो दोस्तों अगर आप भी मेनोपॉस के बाद अपने बढ़ते वजन से परेशान हैं तो हमारी बताई हुई इन टिप्स को ज़रूर ध्यान में रखें हेल्दी हिट और फिट रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चानल आरोग या इंडिया सुअस्थ भारत की सुअस्थ परंपरा को धन्यवाद